Mhari Matti Mhare Log, mhari Matti Mhare Log.
नमस्कार, स्वागत है आप सबका हमारे इस खास कार्यक्रम में। और आज हमारे साथ हैं डॉक्टर Pratap Singh Kundu। खूबी ये है कि इन्होंने lakhmichand जी और meharsing के साहित्य को संवारा है, संजोया है और उसको सही रूप में संभाल के रखा है। बहुत सारी किताबें मार्केट में हैं, बहुत सारा, अ, ऐसा साहित्य है जो उनके नाम से छपा है, लेकिन उसमें भी त्रुटियां हैं। ये बताएंगे कुंडू साहब। तो आज हमारे यहाँ मेहमान हैं Pratap Singh Kundu जी। सर नमस्कार।
नमस्ते, धन्यवाद।
आपने ये रागनियों का को संजोने का जो कार्य किया है, इसकी इंस्पिरेशन आपको कहाँ से मिली?
हाँ जी, मैं 8 वर्ष का था जी। हम महरौली में रहते थे। पिताजी सिविल एविएशन डिपार्टमेंट में थे, सफदरजंग एयरपोर्ट पे। वो मेरे को सांग दिखाने ले गए सुल्तान का, जो रोद के निवासी थे, पंडित lakhmichand के शिष्य थे और 20 वर्ष तक उनके साथ रहे थे। मृत्यु के पश्चात उन्होंने स्वतंत्र रूप से बेड़ा बांधा था और जो lakhmichand के साजिंदे थे वो सुल्तान जी के साथ आ गए थे। तो 8 वर्ष के ने मैंने पहला सांग जो है गुड़गांव में देखा था, जो महरौली से 8 मील दूर है।
ओके।
पैदल गए थे।
अच्छा।
और पैदल आए।
पैदल अपने गांव से आप वहां तक गए?
महरौली से गुड़गांव तक पैदल गए और पैदल आए।
ओके।
और उसके बाद फिर पंडित जी के देहांत के पश्चात 3 गौशालाएं उनकी ऐसी थी, गुड़गांवा, महरौली और नजफगढ़, जहां पंडित lakhmichand हमेशा जब तक जीवित रहे तब तक सांग करते रहे। उनकी मृत्यु के पश्चात इन तीनों गौशालाओं में सुल्तान जी सांग करने लगे। और जब वो महरौली में आए और जीवन से मृत्यु पर्यंत वो जब तक महरौली में उन्होंने सांग किया, उनके सांगों को हमने बहुत जो है नज़दीक से बिल्कुल तख्त के पास बैठकर देखा है। और पंडित जी खाना जो है वो हमारे घर खाते थे। उनकी मृत्यु के पश्चात पंडित चंदन भी आए हैं और फिर पंडित तुलेराम जी जो lakhmichand के सुपुत्र थे, वो भी, उनके साथ भी मेरा 40 वर्ष तक संपर्क रहा है। और उनके भी सांग जो है हमने महरौली में भी और महरौली से बाहर haryana में भी जो है उनके खूब सांग देखे हैं। तो वहाँ से मुझे प्रेरणा मिली।
ओके, तो पहली बार कौन सी ragani थी आपने जिसको लिखा, नोट किया, संजोया?
ये इस तरह से तो मतलब नहीं बता सकता मैं, क्योंकि सभी रागनियाँ जो भी मिल जाती थी। पहले पंडित उसके नथुराम गोगा निवासी थे, वो पुस्तकें छापते थे, छोटी छोटी 4-4 आने की मिलती थी, फिर वो 8 आने की मिलने लगी। उनको पढ़ के शौक लगा फिर, लेकिन उसमें भी देखा कि बहुत त्रुटियां थी।
तो पंडित सुल्तान के सांग देखकर फिर हमें पता लग गया कि भाई इसमें बहुत अशुद्धियाँ हैं और उनके अनुसार फिर जो रचनाएं थी जैसे पंडित जी गाते थे उनका संग्रह करना आरंभ किया।
ओके, जैसे meharsing जी का साहित्य है, meharsing जी की छोटी-छोटी किताबें भी बस स्टैंड पे मिलती थी, फौजी meharsing का गुच्छा या कुछ लोगों ने बड़ी किताब के रूप में भी छापा है। ये भी सुना जाता है कि कुछ ऐसा है जो उन्होंने नहीं लिखा, उस पे भी meharsing जी की छाप है।
बहुत हैं, ऐसी एक नहीं, ये लक्ष्मी के साथ भी है कि जो है मतलब जो रचनाएं उन्होंने ना मतलब बनाई ना उन्होंने गाई। जैसे अभी एक फिल्म का मैं जिक्र करूंगा, वो पंडित यशपाल शर्मा जी बनाने लग रहे हैं पंडित lakhmichand की फिल्म बना रहे हैं वो, तो उसमें उन्होंने एक ragani दी है, आवागमन रही लाग जगत में, रात मरिया कोई दिन मर गया, बाहर मरिया कोई भीतर मर गया, घरा मरिया कोई बन मर गया।
जी हाँ, हमने भी सुना।
वो मेरे पास पानीपत आए थे और मैंने उनको मना किया था कि पंडित जी ये ragani meharsing की बनाई हुई है और छाप काट के लक्ष्मी के नाम से जो है प्रचलित कर दी गई है।
आपने अभी कहा कि वो जो रचना है वो लक्ष्मी जी की नहीं है, तो आपके पास इसका क्या आधार है?
नहीं, मैंने जो रचनाएं संग्रहित की हैं वो पंडित सुल्तान से, पंडित चंदन से, पंडित रामचंद्र से, पंडित रत्ती से, जो कि सोलह बीस साल तक पंडित lakhmichand के साथ रहे हैं, उनसे संग्रहित की। और वो एक भी शब्द जो है, जो ऐसा पंडित lakhmichand गाते थे वैसे ही गाते थे। मैंने ये रचनाएं वहाँ से संग्रहित की। तीन आदमी जो है वो सांग से बाहर के भी ऐसे थे जिनको पंडित lakhmichand की सारी रचनाएं याद थी। जीतराम जाट छावले का, मीर सिंह मांडोठी, मीर सिंह पहलवान मांडोठी के और सौरन बाडी नंगले का, उनको पंडित lakhmichand की सारी रचनाएं याद थी। तो मैंने वो रचनाएं उनसे प्राप्त की जिन्होंने सोलह बीस साल लक्ष्मी के उक्के भरे, उसके पैर दबाए, उसके डोगे खाए, उन आदमियों से प्राप्त।
मैं सही में जिन्होंने शिष्य जो रहे हैं, जो जिन्होंने वो समय गुजारा उनके साथ।
हाँ जी, हाँ जी। और विलक्षण बात ये थी कि ये सारे के सारे अनपढ़ थे, लेकिन उनकी स्मृति, उनकी मेमोरी लाजवाब थी।
अच्छा,
वो अस्सी पिचासी साल की उम्र में भी उन बातों को ऐसे बताते थे जैसे आज लक्ष्मी के आगे सोलह साल के गाने लग रहे हों।
haryana का भी ये बड़ा एक माइनस पॉइंट रहा है कि हमारे लोगों ने अपने ऐसे महान लोगों को ठीक से संजोया नहीं, उनकी लेखनी को संजोया नहीं, डॉक्यूमेंटेशन बहुत कम हुआ है। आज हम बड़े सौभाग्यशाली हैं कि कुंडू साहब जैसे लोग हमारे साथ हैं जो किसी न किसी रूप से उस अच्छे साहित्य के सही रूप को सही रूप को करेक्ट करके अपने पास संजोए हुए हैं। और हम ये चैनल पे वादा करते हैं कि हम कुंडू साहब आपकी किताब के रूप में हम जो आपका सही रूप है, जो सुधरा हुआ रूप है, चाहे वो LAKHMI CHAND जी का है, meharsing जी का, हम अपने चैनल के सहयोग से आपको की किताबों को छपवाएंगे।
इसके लिए मलिक साहब मैंने मतलब आठ साल से आरंभ किया था, लेकिन आठ साल का तो बच्चा था, समझो कि अठारह साल का युवा हो जाता है, हर बात को समझता है, और आज चौहत्तर साल मेरी एज है, तो लगभग छप्पन साल समझो। इनको कलेक्शन करने के लिए मैंने इतना समय लगाया है और लगभग अनुमानतः पंद्रह लाख रुपया जो है अपने पल्ले से खर्च किया है और इतना तप किया है इनको कि मैं पंडित रत्ती के पास जब जाता था रोहतक से, तो कई बार मेरे को वो कह देते थे कि आज मेरा मूड नहीं है, मैं वापस चला जाता था। कई बार वो टेक बता के ये कह देते थे भाई कली याद नहीं है। कई बार वो एक कली लिखवा देते थे, फिर कह देते थे और याद नहीं। तो मेरे एक ध्येय था कि मैं इन दोनों कवियों की जो है सभी रचनाओं को जो है संग्रहित करूंगा। चौहत्तर वर्ष की वय में भी, अभी पिछले साल की बात है, मतलब दिल्ली की सड़कों पे पैंतालीस डिग्री टेम्परेचर में मैं, अ, चांदनी चौक, सदर बाजार, नई सड़क, चावड़ी बाजार, काजी हौज पैदल जो है, इसके meharsing की एक काले चांद की रचना थी, उसके लिए बारह किलोमीटर जो है दोपहरी में बारह किलोमीटर पैदल घूमे।
आपके इस तप और इस दीवानगी के दौर में कभी सरकार की तरफ से कोई
नहीं, मुझे सरकार तो छोड़िए, आप मुझे किसी व्यक्ति की तरफ से भी जो है कभी एक मतलब रुपए का मतलब सहयोग नहीं मिला किसी का।
किसी तरीके का सरकारी सम्मान कभी
नहीं। सम्मान उनको मिलता है जो मतलब उनके चाटुकार होते हैं।
ये बात बड़ी गौर करने लायक है कि खासकर जो सरकार के वो लोग जो इन इस विभाग से संबंधित हैं कि इतने सालों से जो आदमी अपना समय लगा के, अपनी एनर्जी लगा के एक चीज़ों को संजोने में लगा रहा है, उसको किसी तरीके की कभी रिकॉग्निशन नहीं मिली है। तो जो उन्होंने कमेंट किया शायद वो कहीं हद तक जायज़ है कि ज़्यादातर उन्हीं लोगों को ये सम्मान मिलते हैं जो सरकार के बहुत नज़दीकी अपनी बीन बजा लेते होंगे। सर, ऐसी कोई ragani बताइए जो प्रचलित है किसी और रूप में और उसका शुद्ध रूप आपको पता है।
ऐसे तो बहुत है, मैंने बताया ना कि कोई ragani, सिंगल ragani ऐसी नहीं है इन किताबों में जो शुद्ध रूप में लिखी गई।
क्या किया जाए फिर ऐसी किताबों को? तो कहीं ना कहीं गलत ही मान लिया जाए कि वो गलत पढ़ाया जाए, प्रमो-, प्रमोट किया जा रहा है।
जैसे meharsing की कोई संतान नहीं थी, फिर भी वो लिखते हैं, मतलब ragani बना दी एक छोटे छोटे दो बालक के नाम से, छोड़ पिता की मेहर दियो।
मतलब उसका कोई बच्चा नहीं है। और ऐसी ragani जो है बना के किताब
तो आपको क्या लगता है कि जैसे ये ragani है साथ रहनी है संग के साथ ही, हाँ, तो ये ragani क्या meharsing जी ने लिखी थी, ये दयाचंद जी ने लिखी थी?
साथ रहनिया संग के साथी ये नहीं, ये मेरे को नहीं पता किसने लिखी, लेकिन meharsing की नहीं है, सौ प्रतिशत नहीं है।
लेकिन meharsing जी की नहीं है। और लेकिन लेकिन ये पॉपुलर meharsing जी के नाम से।
बना उसके नाम पे बना दी गई। मेरे छोटे छोटे दो बालका ने, उसको बच्चे थे ही नहीं बेचारे का, वो आया ही एक दो बार था, मतलब उसका उससे संपर्क भी नहीं हुआ, मतलब इतना विशेष जो है गृहस्थी के उसमें।
ओके। ओके।
और एक ragani जो है इन्होंने रामफल चहल जी के भी उसमें जो बरोने वालों ने छपा रखी इसमें भी है कि तेरा छोटा भाई मने कमरे बीच बुलाओ से।
हम्म
उस प्रेम कौर पे जितनी भी हमारी पतिव्रता औरतें हुई हैं, मतलब उन सबसे बढ़कर मैं मानता हूँ प्रेम कौर को, क्योंकि उन्होंने तो अपना जीवन जो है वो पति के साथ बिताया है।
हम्म ओके। हम्म
इस औरत ने तो अपना जीवन बिना पति के बिताया है और पतिव्रता रहते हुए बिताया है। और चौरानवे पिचानवे साल की एज में उनका देहांत हुआ और उसके विषय में ऐसी भद्दी बातें जो हैं लिखी गई लिखी गई हैं।
तो ये उस उस किताब में लिखी गई। ये तो बहुत ही सोचने की बात है कि किसी के किरदार को, किसी के चरित्र को इस ढंग से एक अलग तरीके का रोमानी अंदाज दे के लिखा गया है और उसमें कहीं सच का बाणा जोड़ा गया साथ में।
हाँ जी,
ये निंदनीय बात।
निंदनीय बात है।
बहुत आदर से नाम लिया जाता है lakhmichand जी का और उतने ही से आदर से meharsing जी का लिया जाता है।
हाँ जी, हाँ जी,
और अगर रिसेंट पिछले पचास, पच्चीस, तीस सालों की बात की जाए तो जो ज़्यादा पॉपुलर कवि रहे हैं, जिनकी रागनियाँ गाई गई हैं, ज़्यादा जिनकी गाई गई हैं, और भी बहुत अच्छे कवि हैं, लेकिन इन दो की ज़्यादा गाई गई हैं, है ना, मंचों पर ज़्यादा गाई गई हैं।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, ठीक।
आपको इन दोनों में क्या फ़र्क लगता है?
अंतर यह है जी कि लक्ष्मी के साथ तीन तीन शास्त्री जो है सहायक रूप में रहते थे, जिनमें मुख्यतः नाम पंडित टीकाराम शास्त्री का था, जो टिटौली गांव के थे और काशी पढ़े हुए विद्वान ब्राह्मण थे। उनको फारसी का ज्ञान था, उर्दू का ज्ञान था, हिंदी का ज्ञान था, संस्कृत का ज्ञान था। वो छंद रचना में पंडित जी की सहायता करते थे, जबकि meharsing के साथ ऐसा कोई सहायक नहीं था। meharsing का ज्ञान जो है वो तीन बातों के ऊपर आधारित था। एक तो दैवीय प्रकाशन, जिसे हम डिवाइन रिविलेशन बोलते हैं, कि परमात्मा की देन थी उनको, तो परमात्मा की भक्ति के द्वारा, डिवाइन रिविलेशन के द्वारा, पिता के संस्कार के द्वारा, मतलब meharsing ने जो अपना ज्ञान संजोया है वो इन तीन के ऊपर आधारित है।
आपने कविता में बता, बता रहे थे कि आपने कविता बनाई है meharsing जी के बारे में, हाँ जरा वो सुनाइए।
हाँ जी। जाट meharsing कद आओगे, देख रहे हम बाट, आज किसे बरोने में ठाठ।
पिता नंदराम के घर जन्म लिया, कुणबे में खुशी छाई थी। माता भरतो देवी शान देख के फूली नहीं समाई थी। पशु चराए और हड़ बाया, बचपन त ragani गाई थी। मोड़ बांध के गया समस पर, प्रेम कोर तने ब्याही थी। सासू देख उमंग में भरगी, बहू छाती के लाई थी। meharsing भी घना उमाया, रागनिया की धूम मचाई थी। बात पिता की मान्या को ना, वो छिक लिया नाट नाट, आज किसे बरोने में ठाट। हे ईश्वर तेरी लीला न्यारी, मारे कालजे की कोर ले गए। कुछ कपटी और चोरटे भाई, तेरी कविता चोर ले गए। जो श्रेय तने मिलना था वह शाबाशी और ले गए। के काम था बरेली सिंगा पर, तने ठाकर माँ के जोर ले गए। इतनी शोहरत कड़े मिलनी थी, जय अमर ragani गाता ना, कितने मौत निमाणी खा थी, जय सिंगा पर दाता ना, तेरी ragani कड़े उजले थी, जय डॉक्टर कुंडू पाता ना। नतमस्तक दे श्रद्धांजलि, तने meharsing जाट, आज किसे बरोने में ठाट।
वाह, बहुत ही खूब शब्दों में आपने उनके पूरे जीवन चरित्र को लिखते हुए श्रद्धांजलि दी है। और इसके अलावा भी आपने कोई और रचना लिखी है या यही लिखी है?
ना, ये लिखी थी।
मतलब बाकी समय आपने उनकी रचनाओं को संजोने में लगाया और फिर अपनी भावना को इस ragani के रूप में उनको श्रद्धांजलि दी है आपने।
संग्रहित करने में लगा। मैं पिछले दिनों कुरुक्षेत्र में भी जो है यही meharsing जी के विषय में, जीवन के विषय में, रचनाओं के बारे में यूनिवर्सिटी में बोल के आया था। तो एक उनकी अद्वितीय, अनुपम, उत्कृष्ट, सर्वोत्तम रचना जो मुझे बहुत प्यारी लगती है और जिसको मैं कहता हूँ कि भले ही चाहे कितना भी बड़ा कवि हो, उसके अनुपम रचना जो है, उसके बराबर की रचना जो है देखने में नहीं आती। और सारी वेद की बातें, जैसे मन के विषय में यजुर्वेद में छह मंत्र जो हैं आते हैं, जब रात में हम सोते हैं तो सोने से पहले यजुर्वेद के मन डट जा क्यों ना, जय हो कोई डाटन आला। पांच साल बच्चेपन में खूब खेलो खूब खाओ, अक्षरों का ज्ञान सीख विद्यालय में पढ़ने जाओ, ब्रह्मचारी रहकर पढ़ाई पढ़ो, उत्तम सत्संग पाओ। पच्चीस साल पढ़ने से सारा ठीक हिसाब हो जा, ऊर्ध्वगामी वीर्य होकर चेहरे ऊपर आब हो जा, मान जा रे मन मूर्ख कदे बीच में खराब हो जा, मन वश में ना रखा ते पड़ जा, कुबद करण की डाला, मन डट जा क्यों ना, जय हो कोई डाटन आला।
जाट meharsing ओम बजाकर याले कही मान मेरी, मन जैसी गति नहीं इस पर गाल राखिए घेरी, चंचल मन की लगाम कस दे जिंदगी सफल हो जा मेरी। एक चोर का सत्संग करके चोरी करना चावे बैरी, अपने घर ने ठाडा भर के गरीब ने सतावे बैरी, पकड़ा जा जब थाने के मैं मन का दोष बतावे बैरी, मन बेचारा के कर ले जब आप रोपे ताला, मन डट जा क्यों ना जय हो कोई डटन आला।
तो ये है haryana का फ्लेवर, haryana के शब्द, haryana की पोएट्री।
और ये एक रचना नहीं है जी, ऐसी मतलब अनेकों ऐसी रचनाएं हैं जिनमें शब्द विन्यास जो है वो मतलब हर आदमी लगा नहीं सकता, जो इसने मतलब तीन कक्षा पढ़े हुए meharsing ने लगाया। ऐसी बहुत रचनाएं हैं।
ये कहा जाता है या सुना जाता है कि meharsing जी लक्ष्मी जी के चेले थे।
जैसा हमने सुना है कि शायद उन्होंने दो बार या तीन बार, जैसा सुना है दो या तीन बार वो मतलब उनका सामना हुआ है lakhmichand से, लेकिन उन्होंने ये नहीं कि जैसे पंडित lakhmichand ने पंडित मान सिंह का सत्संग करके उनसे ज्ञान लिया, तो ऐसा meharsing के विषय में कुछ भी नहीं है। वो उनके समकालीन अवश्य थे, लेकिन ज्ञान जो है मैंने जैसे कि पहले भी बताया था कि उनको तीन स्रोतों से प्राप्त हुआ है, दैवीय प्रकाशन से, पिता के सत्संग से और ईश्वर की भक्ति से। पिता जो है वो कट्टर आर्य समाजी थे और उस समय क्योंकि सांग को जो है बहुत बुरा माना जाता था और उसने meharsing ने तो एक ragani भी बना रखी है सांगियों के विरुद्ध।
अच्छा।
इन उत्ता का सांग देख थारी क्यों अक्कल बहरी, ऐसा ऐसे शब्द हैं उसमें।
मतलब जो चिंता का विषय आज है साहित्य में, आज भी हम कहते हैं कि बहुत सारे बेहुदा शब्द का प्रयोग कर रहे हैं बच्चे गानों में, बहुत सारे ऐसे अश्लील गाने आ रहे हैं, तो कहीं ना कहीं कुछ ऐसा ही साहित्य है उस जमाने में भी कुछ लोग लिखते रहे होंगे।
जो लिखे बहुत बहुत जो है वो पंडित जो lakhmichand के जो प्रारंभिक सांग थे ग्यारह, वो इसी विधा के थे। और जब उनका गुरु मान सिंह से संपर्क हुआ तब उन्होंने समझाया कि भाई ये गंदी बातें जो हैं गाना छोड़ दे, अच्छी बातें जो हैं बना। लेकिन meharsing ने कोई भी जो है ragani ऐसी नहीं बना रखी, बल्कि उसने जगह जगह ये कह रखा है कि जाट meharsing भरी सभा में गंदा गाओ मत ना।
उसने कभी भी गंदा गाना जो है meharsing ने ना तो गाया और ना उसने रचना की। अगर किसी ने बनाया है तो वो दूसरे ने बना के उसकी छाप से जो है मतलब प्रचलित कर दिया गया।
तो ये उनके नाम से या उनकी छाप से रागनियाँ लिखने का प्रचलन शायद इसलिए रहा कि बाजार में उनका नाम ज़्यादा चल गया था, उनकी खरीदार ज़्यादा थे।
हाँ जी, दोनों दोनों को इसीलिए कि मतलब ragani अपनी बना दो, छाप meharsing की और लक्ष्मी की बना दो तो सुन लेंगे। जैसे लक्ष्मी की मतलब एक बहुत प्रसिद्ध ragani संगों में भी गाते हैं, टीवी टीवी में भी दिखाते हैं, वो बच्चे भी गाते हैं। चौगर देना बाघ हरियागन घोर घटा सामन की, छोरी गाँव गीत सुरीले झूल गली कामन की। लक्ष्मी ने बनाई नहीं ये ragani और ना कभी जिंदगी में गाई, और उनके नाम से प्रचलित कर दी गई और खूब गाई गई।
तो इसके पीछे आपका तार्किक आधार क्या है कि ये ragani lakhmichand जी की नहीं है, क्योंकि ये पॉपुलर बहुत है उन्हीं के नाम से।
उसके सांग के जब प्रारंभ हुआ तब से लेकर और उसके मतलब उसके तो बाद मरे हैं वो पिचासी साल के हो गए। पंडित रत्ती, पंडित रामचंद्र, पंडित माई चंद, सुल्तान धारे, बिरमा, ये तो सब उनके पंडित जी के बाद मरे, उन्होंने कभी भी नहीं गाई ये ragani.
बड़ी रेयर बात है, ऐसा पहली बार पता चला है, आई ओपनर है हमारे लिए और शायद बाकी haryana के लिए भी, क्योंकि इस ragani को तो बार बार उनके नाम से ही प्रचारित किया गया था। इवन हमने भी बनाई, हमने भी, क्योंकि हमने कोई हमारे सामने भी कोई और नाम नहीं था तो हमने भी उसको एक एल्बम में ragani बनाई थी, उसमें नाम हमने उन्हीं का दिया था।
हाँ जी, तुले तुले राम के आगे भी ये ragani, तुले राम के सांग में भी ये ragani कभी नहीं गाई, ना सुल्तान के सांग में, ना रत्ती के सांग में, ना माईचंद के सांग में ये ragani बाद में प्रचलित हुई है।
ओके,
बेराना का तीज मनाएंगे, वो तो तीज मना गया,
ये साहित्य अकेडमी के लोगों के लिए ध्यान देने वाली बात है कि किस तरीके का साहित्य संजोया गया है, क्योंकि जैसा आपने संजो दिया है वही फिर कहीं ना कहीं एक तरह से, क्योंकि उस पर सरकारी मोहर लग जाती है और वही एक आदर्श बन जाता है आगे के लिए, तो वो उनके लिए बड़े संज्ञान लेने वाली बात है कि सही रिसर्च करवाई जाए और उसके लिए सही ऑथेंटिक ही जो लिटरेचर है वो आगे के बढ़ाया जाए, नहीं तो इस तरीके से मिस इंटरप्रेटेड जो साहित्य है वही अवेलेबल रहेगा, तो आगे जो रिसर्च होंगी या आगे जो भी बच्चे उसको फॉलो करेंगे तो वो कहीं ना कहीं गलत को फॉलो करते रहेंगे।
गलत को, को फॉलो गया। जैसे मैंने ये ragani बताई, आवागमन रही लाग जगत में, रात मरिया कोई दिन मर गया, बाहर मरिया कोई भीतर मर गया, घरा मरिया कोई बन मर गया। पंडित रत्ती ने, पंडित रामचंद्र ने, दोनों ने मना कर रखा है कि ये ragani पंडित जी ने नहीं बनाई और ना कभी उन्होंने गाई। और पंडित माईचंद ने मेरे को, उन्होंने ये तो कह दिया कि उन्होंने नहीं बनाई ना गाई, लेकिन ये कहने का साहस वो भी नहीं कर सके कि ये बनाई किसने। ये बात मेरे को पंडित माईचंद ने बबैल में अपने घेर में, मेरे को वो दिन और तारीख मैं सब लिख रहा हूँ, वो जिस दिन बताई, उन्होंने ये बताया कि ये ragani पंडित lakhmichand ने तो ये ragani बनाई थी पूरणमल के सांग में, मरण दे दन्नी मौका यो ठीक बताया। उसकी जगह meharsing ने पूरणमल के सांग में उसके स्थान पर ये ragani बनाई थी। आवागमन रही लाग जगत में, रात मरिया कोई दिन मर गया, बाहर मरिया कोई भीतर मर गया, घरा मरिया कोई बन मर गया। आखिरी कली थी इसकी, अवधि ऊपर बर्मा मर गए, हंस छोड़ के ताल मरे, बेटे साठ हजार सगर के आंगा कर बेकाल मरे, कंस को कर्मी मान्या कोलिया उग्रसेन के लाल मरे, श्री कृष्ण ते वैर बांध कर दंत वकर शिशपाल मरे, जिन्हें तीन कदम पृथ्वी मापी वो बलि थली बावन मर गया, जाट meharsing एक दिन सुनियो lakhmichand बामण मर गया। इस छाप को काट के ये कराया गया कि थोड़े दिन में सुनियो लो, लोगों lakhmichand बामण मर गया। तो ये बात पंडित माईचंद ने मेरे को बताया। और पंडित रत्ती जिनको कि पंडित तुलेराम अपना गुरु मानते थे, उन्होंने भी, और पंडित रामचंद्र जो सबसे पहले पंडित lakhmichand के बेड़े में शामिल हुए थे, जब पंडित सोहन के साथ और जैली पंडित के साथ जो नदी पर माजरे के थे उनके साथ जब सांग प्रारंभ किया तो बेड़े में सबसे पहले शामिल होने वाले पंडित रामचंद्र थे। उसके बाद पंडित माईचंद आए थे, उसके बाद पंडित रत्ती आए थे। तीनों ने मना कर दिया कि ये लक्ष्मी की ragani नहीं है, ना उन्होंने बनाई ना उन्होंने कभी गाई।
ये एक किताब है जो meharsing जी पर लिखी गई है, मार्केट में अवेलेबल है। कुंडू साहब ने इसकी लिखी रागनियों को करेक्ट किया है और आप देखिएगा कि अशुद्धि का हाल क्या है। ये देखिए कितनी बार इसमें लाल रंग से करेक्ट किया गया है, कोई पेज ही शायद बचा हो जिसमें कि करेक्शन ना है। तो कुंडू साहब, ये इतनी अशुद्धता ये हुई कैसे है और आपको इतना शुद्ध कैसे पता है कि एक एक शब्द का?
मैंने तो उनसे ली है जिन्होंने सोलह साल उसके हुक्के भरे, उसके डोगे खाए, उसके पैर दबाए।
तो ये जो ऑथेंटिसिटी है आपकी इन रागनियों के ज्ञान के प्रति, ये ज़्यादातर उन लोगों से ही आई है जिन्होंने उनके साथ काम किया है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, मैंने और किसी से नहीं ली।
ragani में एक शब्द बदलने से उसका कितना अर्थ बदलता है ये बहुत कम लोग समझते हैं। लगता है कि ragani तो बस गान की होती, कुछ भी गा दो। आप एक जिक्र कर रहे थे जब हम प्रोग्राम शुरू होने से थोड़ी देर पहले कि एक ragani में वो आके लेटा है ना, बताइए उसको।
हाँ, पद्मावत का सांग था, प्यारे ने एक ragani गाई, गया लोट पिलंग पे लड़का धड़का कर दिया दूर शरीर का, दाते पड़ के सो गया। उसकी पहली कली गाई, ताक में धरा डिब्बा ठा लिया, उसमें ते लिकड़े पान खा लिया, एक खुशबू का पान खा लिया, दिल खुश हो गया रणबीर का, मजे का मतलब टो गया। सांग के बाद मैंने प्यारे को कहा कि प्यारे, जब वो लड़का सो गया था, जाते हैं पढ़ के सो गया, तो उसने डिब्बा कैसे ठाया? सोता हुए आदमी तो डिब्बा नहीं ठा सकता। तो पंडित lakhmichand की पहुंच कहाँ तक थी? कल को कोई आदमी ये न कह दे कि भाई रात को उसके रणबीर की आंख खुल गई और उसने वो डिब्बा ठा लिया। तो अगली ragani में पंडित lakhmichand ने कहा कि नींद में सोया रात तमाम, लड़का दिन लिकड़े उठा, यानी तमाम रात सोया और कब उठा? जब दिन हुआ। तो अब रात को उठने का सवाल पैदा नहीं होता। तो उसके बोल क्या थे? गया लोट पिलंग पे लड़का धड़का कर दिया दूर शरीर का, दाते टेढ़ा हो गया, यानी करवट लेकर लेट गया। और फिर वो कमरे को निहारने लगा कि कमरे में क्या चीज़ है। उसको एक आड़ा जिसको ताक भी बोलते हैं वो दिखा, उसमें एक डिब्बा रखा था, वो डिब्बा खोला तो उसमें पान छालिया थे, छालिया इसको सुपारी के टुकड़ों को बोलते हैं। तो उसमें उसने खुशबू का पान खा लिया, दिल खुश हो गया, रणबीर का मजे का मतलब तो हो गया। तो इस तरह से एक शब्द के उससे
मतलब एक शब्द से इतना फर्क आ जाता है मतलब का, है ना।
फर्क पड़ जाता है। हाँ जी।
तो ये तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि haryana का दिमाग वैसे ही बहुत लॉजिक से काम करता है, हमारे चुटकुले भी बड़े लॉजिक से बनते हैं। तो ऐसे लॉजिक से देखना और एक आलोचनात्मक सही में अध्ययन करना, आपने सिर्फ आलोचना नहीं किया, आपने उसको सही भी बताया, बड़ी अच्छी बात है। कोई और ऐसा उदाहरण?
एक ragani पाले गा रहा था, रावण के बेटे की बहुड़िया थी सुलोचना नार प्यारी, पति की बजाकत पड़ी महला में रोई दे किलकारी, अरज जुड़ा के गई दला में जुड़ गई सेना सारी, श्री रामचंद्र ना हाथ फेर के पतिव्रता पुचकारी। मैंने उसको फोन किया, मगा पाले ये कोई भैंस और गाय थोड़ी थी कि रामचंद्र उसके ऊपर का हाथ फेर रहा था, हाथ तो पशुओं पे फेरा जाता है, तो वो तो पतिव्रता औरत थी। जबकि शब्द वहाँ है कि श्री रामचंद्र ना हाथ जोड़ के पतिव्रता पुचकारी। पहले उसके आगे हाथ जोड़े क्योंकि पतिव्रता औरत थी, उसके पति का सिर कटा हुआ था, कभी वो श्राप ना दे दे। इसी तरह भाई एक बार नरेंद्र दांगी के एक मैं ragani सुन रहा था रोहतक में, लज्जा सहित पकड़ के वस्त्र डाल दई फुलमाला, समझ कर राजा नल को हाजिर कर दिया जोबन वाला। मैंने फौरन उसको फोन किया, मगा ये दांगी साहब ये क्या गा रहे हो, राजा नल को हाजिर समझ लिया, बाकी राजे कहाँ गए, देवता कहाँ गए चारों, उनको एबसेंट मार्क कर दिया। राजा नल को हाजिर नहीं, राजा नल के हाजिर।
देखा आपने, एक शब्द का की जगह के होने से ही मतलब कितना बदल जाता है। सोचिए, क्या फिर से कहेंगे कि कल्चर के नाम पे सिर्फ एग्रीकल्चर है? यही उदाहरण है कि, और यही एक हमारी विडंबना है कि हमारे ही लोगों ने उतने अच्छे से नहीं संजोया, उतने अच्छे से प्रचारित नहीं किया। बहुत कम लोग हैं कुंडू साहब जैसे जिन्होंने इतना अच्छा ज्ञान संजोया है। तो आज आपने समय निकाला, बहुत बहुत धन्यवाद। आप जैसे ज्ञानी की फिर से हम किसी दिन एक्सपेक्ट करेंगे कि आप फिर से हमारे लिए समय निकालें, क्योंकि चैनल पे एक समय का थोड़ा अभाव रहता है, इसलिए आज का प्रोग्राम यहीं ख़त्म करते हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद।
Mhari Matti Mhare Log, mhari mati mhare log.
छह मंत्र जो हैं बोले जाते हैं। मन डट जा क्यों ना, जय हो कोई डाटन आला। पांच साल बच्चेपन में खूब खेलो खूब खाओ, अक्षरों का ज्ञान सीख विद्यालय में पढ़ने जाओ, ब्रह्मचारी रहकर पढ़ाई पढ़ो, उत्तम सत्संग पाओ। पच्चीस साल पढ़ने से सारा ठीक हिसाब हो जा, ऊर्ध्वगामी वीर्य होकर चेहरे ऊपर आब हो जा, मान जा रे मन मूर्ख कदे बीच में खराब हो जा, मन वश में ना रखा ते पड़ जा, कुबद करण की डाला, मन डट जा क्यों ना, जय हो कोई डाटन आला। जाट meharsing ओम बजाकर याले कही मान मेरी, मन जैसी गति नहीं इस पर गाल राखिए घेरी, चंचल मन की लगाम कस दे, जिंदगी सफल हो जा मेरी। एक चोर का सत्संग करके चोरी करना चावे बैरी, अपने घर ने ठाडा भर के गरीब ने सतावे बैरी, पकड़िया जा जब थाने के मैं मन का दोष बतावे बैरी, मन बेचारा के कर ले जब आप रोपे चाला, मन डट जा क्यों ना, जय हो कोई डाटन आला।
तो ये है haryana का फ्लेवर, haryana के शब्द, haryana की पोएट्री।
और ये एक रचना नहीं है जी, ऐसी मतलब अनेकों ऐसी रचनाएं हैं जिनमें शब्द विन्यास जो है वो मतलब हर आदमी लगा नहीं सकता, जो इसने मतलब तीन कक्षा पढ़े हुए meharsing ने लगाया। ऐसी बहुत रचनाएं हैं।
ये कहा जाता है या सुना जाता है कि meharsing जी लक्ष्मी जी के चेले थे।
जैसा हमने सुना है कि शायद उन्होंने दो बार या तीन बार, जैसा सुना है दो या तीन बार वो मतलब उनका सामना हुआ है lakhmichand से, लेकिन उन्होंने ये नहीं कि जैसे पंडित lakhmichand ने पंडित मान सिंह का सत्संग करके उनसे ज्ञान लिया, तो ऐसा meharsing के विषय में कुछ भी नहीं है। वो उनके समकालीन अवश्य थे, लेकिन ज्ञान जो है मैंने जैसे कि पहले भी बताया था कि उनको तीन स्रोतों से प्राप्त हुआ है, दैवीय प्रकाशन से, पिता के सत्संग से, और ईश्वर की भक्ति से। पिता जो है वो कट्टर आर्य समाजी थे और उस समय क्योंकि सांग को जो है बहुत बुरा माना जाता था और उसने meharsing ने तो एक ragani भी बना रखी है सांगियों के विरुद्ध।
अच्छा।
इन उत्ता का सांग देख थारी क्यों अक्कल बहरी, ऐसा ऐसे शब्द हैं उसमें।
मतलब जो चिंता का विषय आज है साहित्य में, आज भी हम कहते हैं कि बहुत सारे बेहुदा शब्द का प्रयोग कर रहे हैं बच्चे गानों में, बहुत सारे ऐसे अश्लील गाने आ रहे हैं, तो कहीं ना कहीं कुछ ऐसा ही साहित्य उस जमाने में भी कुछ लोग लिखते रहे होंगे।
जो लिखे बहुत बहुत जो है वो पंडित जो lakhmichand की जो प्रारंभिक सांग थे ग्यारह, वो इसी विधा के थे। और जब उनका गुरु मान सिंह से संपर्क हुआ तब उन्होंने समझाया कि भाई ये गंदी बातें जो हैं गाना छोड़ दे, अच्छी बातें जो हैं बना। लेकिन meharsing ने कोई भी जो है ragani ऐसी नहीं बना रखी, बल्कि उसने जगह जगह ये कह रखा है कि जाट meharsing भरी सभा में गंदा गाओ मत ना। उसने कभी भी गंदा गाना जो है meharsing ने ना तो गाया और ना उसने रचना की। अगर किसी ने बनाया है तो वो दूसरे ने बना के उसकी छाप से जो है मतलब प्रचलित कर दिया गया।
तो ये उनके नाम से या उनकी छाप से रागनियाँ लिखने का प्रचलन शायद इसलिए रहा कि बाजार में उनका नाम ज़्यादा चल गया था, उनकी खरीदार ज़्यादा थे।
हाँ जी, दोनों दोनों को इसीलिए कि मतलब ragani अपनी बना दो, छाप meharsing की और लक्ष्मी की बना दो तो सुन लेंगे। जैसे लक्ष्मी की मतलब एक बहुत प्रसिद्ध ragani संगों में भी गाते हैं, टीवी टीवी में भी दिखाते हैं, वो बच्चे भी गाते हैं। चौगर देने बाघ हरियागन घोर घटा सामन की, छोरी गाँव गीत सुरीले झूल गली कामन की। लक्ष्मी ने बनाई नहीं ये ragani और ना कभी जिंदगी में गाई, और उनके नाम से प्रचलित कर दी गई और खूब गाई गई।
तो इसके पीछे आपका तार्किक आधार क्या है कि ये ragani lakhmichand जी की नहीं है, क्योंकि ये पॉपुलर बहुत है उन्हीं के नाम से?
उसके सांग के जब प्रारंभ हुआ तब से लेकर और उसके मतलब उसके तो बाद मरे हैं वो पिचासी साल के हो गए। पंडित रत्ती, पंडित रामचंद्र, पंडित माई चंद, सुल्तान धारे, बिरमा, ये तो सब उनके पंडित जी के बाद मरे, उन्होंने कभी भी नहीं गाई ये ragani.
बड़ी रेयर बात है, ऐसा पहली बार पता चला, आई ओपनर है हमारे लिए और शायद बाकी haryana के लिए भी, क्योंकि इस ragani को तो बार बार उनके नाम से ही प्रचारित किया गया था। इवन हमने भी बनाई, हमने भी, क्योंकि हमने कोई हमारे सामने भी कोई और नाम नहीं था तो हमने भी उसको एक एल्बम में ragani बनाई थी, उसमें नाम हमने उन्हीं का दिया था।
हाँ जी, हाँ। तुले तुले राम के आगे भी ये ragani, तुले राम के सांग में भी ये ragani कभी नहीं गाई, ना सुल्तान के सांग में, ना रत्ती के सांग में ना माईचंद के सांग में ये ragani बाद में प्रचलित हुई है।
ओके,
बेराना का तीज मनाएंगे, वो तो तीज मना गया,
ये साहित्य अकेडमी के लोगों के लिए ध्यान देने वाली बात है कि किस तरीके का साहित्य संजोया गया है, क्योंकि जैसा आपने संजो दिया है वही फिर कहीं ना कहीं एक तरह से, क्योंकि उस पर सरकारी मोहर लग जाती है और वही एक आदर्श बन जाता है आगे के लिए, तो वो उनके लिए बड़े संज्ञान लेने वाली बात है कि सही रिसर्च करवाई जाए और उसके लिए सही ऑथेंटिक ही जो लिटरेचर है वो आगे के बढ़ाया जाए, नहीं तो इस तरीके से मिस इंटरप्रेटेड जो साहित्य है वही अवेलेबल रहेगा, तो आगे जो रिसर्च होंगी या आगे जो भी बच्चे उसको फॉलो करेंगे तो वो कहीं ना कहीं गलत को फॉलो करते रहेंगे।
गलत को, को फॉलो गया। जैसे मैंने ये ragani बताई, आवागमन रही लाग जगत में, रात मरिया कोई दिन मर गया, बाहर मरिया कोई भीतर मर गया, घरा मरिया कोई बन मर गया। पंडित रत्ती ने, पंडित रामचंद्र ने, दोनों ने मना कर रखा है कि ये ragani पंडित जी ने नहीं बनाई और ना कभी उन्होंने गाई। और पंडित माईचंद ने मेरे को, उन्होंने ये तो कह दिया कि उन्होंने नहीं बनाई ना गाई, लेकिन ये कहने का साहस वो भी नहीं कर सके कि ये बनाई किसने। ये बात मेरे को पंडित माईचंद ने बबैल में अपने घेर में मेरे को वो दिन और तारीख में सब लिख रहा हूँ, वो जिस दिन बताई, उन्होंने ये बताया कि ये ragani पंडित lakhmichand ने तो ये ragani बनाई थी पूरणमल के सांग में, मरण दे जन्नी मौका यो ठीक बताया। उसकी जगह meharsing ने पूरणमल के सांग में उसके स्थान पर ये ragani बनाई थी। आवागमन रही लाग जगत में, रात मरिया कोई दिन मर गया, बाहर मरिया कोई भीतर मर गया, घरा मरिया कोई बन मर गया। आखिरी कली थी इसकी, अवधि ऊपर ब्रह्मा मर गए, हंस छोड़ के ताल मरे, बेटे साठ हजार सगर के आंगा कर बेकाल मरे, कंस को कर्मी मान्या कोलिया उग्रसेन के लाल मरे, श्री कृष्ण ते वैर बांध के दंत वकर शिशपाल मरे, जिन्हें तीन कदम पृथ्वी मापी वो बलि थली बावन मर गया, जाट meharsing एक दिन सुनियो lakhmichand बामण मर गया। इस छाप को काट के ये कराया गया कि थोड़े दिन में सुनियो लो, लोगों lakhmichand बामण मर गया। तो ये बात पंडित माईचंद ने मेरे को बताया। और पंडित रत्ती जिनको कि पंडित तुलेराम अपना गुरु मानते थे, उन्होंने भी, और पंडित रामचंद्र जो सबसे पहले पंडित lakhmichand के बेड़े में शामिल हुए थे, जब पंडित सोहन के साथ और जैली पंडित के साथ जो नदी पर माजरे के थे उनके साथ जब सांग प्रारंभ किया तो बेड़े में सबसे पहले शामिल होने वाले पंडित रामचंद्र थे। उसके बाद पंडित माईचंद आए थे, उसके बाद पंडित रत्ती आए थे। तीनों ने मना कर दिया कि ये लक्ष्मी की ragani नहीं है, ना उन्होंने बनाई ना उन्होंने कभी गाई।
ये एक किताब है जो meharsing जी पर लिखी गई है, मार्केट में अवेलेबल है। कुंडू साहब ने इसकी लिखी रागनियों को करेक्ट किया है और आप देखिएगा कि अशुद्धि का हाल क्या है। ये देखिए कितनी बार इसमें लाल रंग से करेक्ट किया गया है। कोई पेज ही शायद बचा हो जिसमें कि करेक्शन ना है। तो कुंडू साहब, ये इतनी अशुद्धता ये हुई कैसे है और आपको इतना शुद्ध कैसे पता है कि एक एक शब्द का?
मैंने तो उनसे लिए जिन्होंने सोलह साल उसके हुक्के भरे, उसके डोगे खाए, उसके पैर दबाए।
तो ये जो ऑथेंटिसिटी है आपकी इन रागनियों के ज्ञान के प्रति, ये ज़्यादातर उन लोगों से ही आई है जिन्होंने उनके साथ काम किया है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, मैंने और किसी से नहीं ली।
ragani में एक शब्द बदलने से उसका कितना अर्थ बदलता है, ये बहुत कम लोग समझते हैं। लगता है कि ragani तो बस गान की होती, कुछ भी गा दो। आप एक जिक्र कर रहे थे जब हम प्रोग्राम शुरू होने से थोड़ी देर पहले कि एक ragani में वो आके लेटा है ना, बताइए।
हाँ, एक पद्मावत का सांग था, प्यारे ने एक ragani गाई, गया लोट पिलंग पे लड़का धड़का कर दिया दूर शरीर का, दाते पड़ के सो गया। उसकी पहली कली गाई, ताक में धरा डिब्बा ठा लिया, उसमें ते लिकड़े पान खा लिया, एक खुशबू का पान खा लिया, दिल खुश हो गया रणबीर का, मजे का मतलब टो गया। सांग के बाद मैंने प्यारे को कहा कि प्यारे, जब वो लड़का सो गया था, जाते हैं पढ़ के सो गया, तो उसने डिब्बा कैसे ठाया? सोता हुए आदमी तो डिब्बा नहीं ठा सकता। तो पंडित lakhmichand की पहुंच कहाँ तक थी? कल को कोई आदमी ये न कह दे कि भाई रात को उसके रणबीर की आंख खुल गई और उसने वो डिब्बा ठा लिया। तो अगली ragani में पंडित lakhmichand ने कहा कि नींद में सोया रात तमाम, लड़का दिन लिकड़े उठा, यानी तमाम रात सोया और कब उठा? जब दिन हुआ। तो अब रात को उठने का सवाल पैदा नहीं होता। तो उसके बोल क्या थे? गया लोट पिलंग पे लड़का धड़का कर दिया दूर शरीर का, दाते टेढ़ा हो गया, यानी करवट लेकर लेट गया। और फिर वो कमरे को निहारने लगा कि कमरे में क्या चीज़ है। उसको एक आड़ा जिसको ताक भी बोलते हैं वो दिखा, उसमें एक डिब्बा रखा था, वो डिब्बा खोला तो उसमें पान छालिया थे, छालिया इसको सुपारी के टुकड़ों को बोलते हैं। तो उसमें उसने खुशबू का पान खा लिया, दिल खुश हो गया, रणबीर का मजे का मतलब हो गया। तो इस तरह से एक शब्द के उससे
मतलब एक शब्द से इतना फर्क आ जाता है मतलब का, है ना।
फर्क पड़ जाता है। हाँ जी,
तो ये तो बहुत अच्छी बात है क्योंकि haryana का दिमाग वैसे ही बहुत लॉजिक से काम करता है, हमारे चुटकुले भी बड़े लॉजिक से बनते हैं। तो ऐसे लॉजिक से देखना और एक आलोचनात्मक सही में अध्ययन करना, आपने सिर्फ आलोचना नहीं किया, आपने उसको सही भी बताया, बड़ी अच्छी बात है। कोई और ऐसा उदाहरण?
एक ragani पाले गा रहा था, रावण के बेटे की बहुड़िया थी सुलोचना नार प्यारी, पति की बजाकत पड़ी महला में रोई दे किलकारी, अरज जुड़ा के गई दला में जुड़ गई सेना सारी, श्री रामचंद्र ना हाथ फेर के पतिव्रता पुचकारी। मैंने उसको फोन किया, मगा पाले ये कोई भैंस और गाय थोड़ी थी कि रामचंद्र उसके ऊपर का हाथ फेर रहा था, हाथ तो पशुओं पे फेरा जाता है, तो वो तो पतिव्रता औरत थी। जबकि शब्द वहाँ है कि श्री रामचंद्र ना हाथ जोड़ के पतिव्रता पुचकारी। पहले उसके आगे हाथ जोड़े क्योंकि पतिव्रता औरत थी, उसके पति का सिर कटा हुआ था, कभी वो श्राप ना दे दे। इसी तरह भाई एक बार नरेंद्र दांगी के एक मैं ragani सुन रहा था रोहतक में, लज्जा सहित पकड़ के वस्त्र डाल दई फुलमाला, समझ कर राजा नल को हाजिर कर दिया जोबन वाला। मैंने फौरन उसको फोन किया, मगा ये दांगी साहब ये क्या गा रहे हो, राजा नल को हाजिर समझ लिया, बाकी राजे कहाँ गए, देवता कहाँ गए चारों, उनको एबसेंट मार्क कर दिया। राजा नल को हाजिर नहीं, राजा नल के हाजिर।
देखा आपने, एक शब्द का की जगह के होने से ही मतलब कितना बदल जाता है। सोचिए, क्या फिर से कहेंगे कि कल्चर के नाम पे सिर्फ एग्रीकल्चर है? यही उदाहरण है कि, और यही एक हमारी विडंबना है कि हमारे ही लोगों ने उतने अच्छे से नहीं संजोया, उतने अच्छे से प्रचारित नहीं किया। बहुत कम लोग हैं कुंडू साहब जैसे जिन्होंने इतना अच्छा ज्ञान संजोया है। तो आज आपने समय निकाला, बहुत बहुत धन्यवाद। आप जैसे ज्ञानी की फिर से हम किसी दिन एक्सपेक्ट करेंगे कि आप फिर से हमारे लिए समय निकालें, क्योंकि चैनल पे एक समय का थोड़ा अभाव रहता है, इसलिए आज का प्रोग्राम यहीं ख़त्म करते हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद।
Mhari Matti Mhare Log, mhari mati mhare log.